अस्सलाम वालेकुम। आज हम मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ खीर की रेसिपी और उसके साथ ही हम बनाएंगे रजब में बनने वाली मीठी टिकिया। इस टिकिया में हम मैदे का यूज़ नहीं करेंगे। जो हम गेहूं का आटे की रोटी बनाते हैं घर में Multi-Grain वाला, वही आटे से मैंने इस टिकिया को बनाकर तैयार किया है। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनकर तैयार होती है और खीर बहुत ही क्रीमी बनके तैयार होगी। आप इसे ज़रूर बनाएं और चैनल पर नए हैं तो एक बार सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर एक कप मैंने ले लिया है शुगर, उसमें मैं डाल रही हूँ पंद्रह हरी इलायची। इसे बारीक सा मैं मिक्सी में पाउडर बनाकर पीस लूँगी। दो कप मैंने यहाँ पर गेहूं का आटा लिया है Multi-Grain वाला, उसके अंदर मैं डाल रही हूँ जो शुगर हमने पीसी थी वो ऐड करेंगे। आधा टीस्पून मैंने नमक डाला है, तीन टेबल स्पून मैंने डाला है सफ़ेद वाली तिल, हाफ कप मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सूजी। सूजी मैंने डाल दिया था, क्लिप में मुझसे कहीं मिस हो गई है तो मैं आपको मेजर करके दिखा रही हूँ। हाफ कप मैंने सूजी इसमें डाली है। तीन टेबल स्पून गरी का बुरादा डाला है। एक कप मैंने खोए को ग्रेट कर लिया है, वो इसमें ऐड कर लिया। और अच्छी तरीके से मैं सारी चीज़ों को हाथों से मसल मसल कर एक कर लूँगी। और उसके बाद घी को मैंने मेल्ट किया है और थोड़ा थोड़ा घी डालेंगे हम इसमें और हाथों से इस तरीके से मसलते हुए सारी चीज़ों को एक जान कर लेंगे। इस तरीके से गोला जब बनने लगेगा तो समझ लिए घी हमारा बिल्कुल सही है। दूध को इसमें ऐड करके इसका हम एक आटा लगा लेंगे। थोड़ा थोड़ा सा दूध हम डालेंगे और इस तरीके से एक सख्त आटा पहले लगाएंगे, ऊपर से घी लगाकर थोड़ी देर के लिए रेस्ट के लिए मैंने रख दिया था इसे। और फिर उसके बाद थोड़ा थोड़ा दूध का छींटा मारकर मैंने इसे अच्छी तरीके से गूंद लिया है। और ये देखिए मैंने खुश्की लगा ली है और इस तरीके से पेड़े बनाकर और थोड़ा सा मोटा बेल कर इसे मैं टिकिए का शेप दे दूँगी। आटे का थोड़ा थोड़ा पोर्शन आप उठाते जाए, इस तरीके से बेल बेल कर सारी टिक्कियों को आप काट के और इस तरीके से शेप दे दे और जो बचेगा उसे बाद में फिर से यूज़ कर ले। तेल मैंने रख दिया था गर्म होने, तेल बहुत हल्का गर्म होना चाहिए वरना टिकिया ऊपर से जल जाएगी, अंदर कच्ची रह जाएगी। और देखिए कितना हल्का चम्मच मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा भारी वाला चम्मच का यूज़ ना करें क्योंकि इस वक्त टिकिया बहुत मुलायम होती है, ये छूने से भी टूट जाएगी, इतनी मुलायम होती है। जब इसे आप रखेंगे और इसमें हवा लगती जाएगी, अपने आप ये क्रिस्प होती जाएगी। और इस टिकिया को आप स्टोर करके कई दिन तक रख सकते हैं। तो चलते हैं हम खीर की तरफ। एक भगोने में आधा ग्लास पानी डाला है, तीन पैकेट फुल क्रीम दूध मैंने इसमें डाल दिया है। और दूध में उबाल जब तक आ रहा है, जब तक मैं दिखा दूँ, एक कप चावल मैंने भिगो लिए हैं। इस कप के मेजर करके मैंने चावल लिया था, छोटा सा कप है ये, मोटा मोटा इसे पीस लिया है। इसी कप से मैं इसमें पानी डाल रही हूँ और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से दूध में डालेंगे तो कभी भी खीर में लम्स नहीं आएगा। दूध में उबाल आने लगा है। अब इस तरीके से मिक्स करते हुए इसे दूध में हम ऐड कर देंगे और फ़ौरन से चमचे चलाते जाएंगे। जब तक इसमें उबाल ना आ जाए चमचा चलाते रहें।
अब फ्लेम को स्लो कर दिया है मैंने और ये केसर भिगा के मैंने रखा था, वो इसमें ऐड कर देंगे। केसर बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो डालें, ना हो आपके पास तो ना डालें। इस तरीके से मैंने यहाँ देखिए घी गरम किया है, थोड़ा सा वन टीस्पून के करीब इसमें ड्राई फ्रूट थोड़े से थे मेरे पास, वो मैंने ऐड करके थोड़ा सा इसे भून लिया है। इसमें मैं एक कप खोया डाल रही हूँ और इसे इस तरीके से हम पका लेंगे ताकि खोया खोया अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाए। और जो खीर पक रही है हमारी, देखिए गाढ़ी होनी शुरू हो गई है, देख सकते हैं आप। इसमें मैं वो खोया और ड्राई फ्रूट ऐड कर दूँगी। इस तरीके से खोया बिल्कुल इसमें मिल जाएगा और खीर हमारी बिल्कुल क्रीमी हो जाएगी, बहुत ही टेस्टी बनेगी। इसी स्टेप पर मैंने शुगर को भी ऐड कर दिया था, मैं आपको दिखाना भूल गई हूँ। ये देखिए खीर हमारी पक कर गाढ़ी होने लगी है। उसके बाद फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है, मैंने इलायची पाउडर डाला है। थोड़ा सा मैं ये केसर वाला एसेंस है, वन टीस्पून पानी लिया मैंने, वन ड्रॉप मैं इसमें इसका ऐड करूँगी और इसे डाल दूँगी इसके अंदर। बहुत ही ज़बरदस्त हमारी ये खीर बनकर तैयार होगी। अगर आपके पास केसर वाला एसेंस ना हो तो आप सिर्फ इलायची पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। और देखिए खीर मैंने यहाँ सर्व करनी शुरू कर दी है। इतनी ही थिक हमारी खीर होनी चाहिए। और उसके ऊपर से जो आपको पसंद हो आप उसके ऊपर गार्निशिंग के लिए डालें। इस टिकिया के साथ इस खीर का मज़ा उठाएं। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी सारी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहें। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।